Yoga for student इस यूट्यूब चैनल में सभी योग प्रेमियों का हार्दिक स्वागत। तो दोस्तों, योग की श्रृंखला में आज हम करने वाले हैं धनुरासन। धनुरासन में हमारा शरीर खींचे हुए धनुष जैसे दिखता है, इसलिए इसे धनुरासन कहते हैं। धनुरासन करने से हमारे पेट की चर्बी कम होती है, हमारे लंग्स मजबूत होते हैं, हमारी रीढ़ की हड्डी उसकी फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ती है, हमारे हाथ और पैर मजबूत होते हैं, उसके सभी डिसीजेस दूर होते हैं। तो चलिए हम आज करेंगे धनुरासन। धनुरासन से हमारी डाइजेस्टिव सिस्टम, एक्सक्रीटिव सिस्टम, इसको बहुत ही अच्छी तरह से लाभ मिलता है। तो करेंगे हम अब धनुरासन। धनुरासन ये पेट के बल करने वाला आसन है। इस आसन में पहले पेट के बल लेट जाइए, फिर धीरे धीरे अपने पैरों को पीठ की तरफ मोड़िए। अपने पैर पीठ की तरफ आने के बाद अपने दोनों हाथों से अपने पैरों को मजबूती से पकड़िए। अपने हाथों की पकड़ पैरों के ऊपर अच्छी तरह से होनी चाहिए। फिर सांस को अंदर भरते हुए अपने शरीर को आगे और पीछे की तरफ से ऊपर उठाने की कोशिश करें। ध्यान रहे, यह आसन की पूर्ण स्थिति है। इस स्थिति में आप 30 सेकंड से 1 मिनट तक शरीर को स्थिर करने का निरंतर प्रैक्टिस कीजिए। जब आप इस आसन को बार-बार करने की कोशिश करेंगे, निरंतर करने की कोशिश करेंगे, आपकी पीठ की फ्लेक्सिबिलिटी धीरे-धीरे बढ़ती जाएंगी। अब धीरे से इस आसन को छोड़िए, अपने घुटनों को धीरे से ज़मीन के ऊपर टेकिए और धीरे से अपने पैरों को छोड़ते हुए अपनी पूर्व स्थिति में आ जाइए। तो दोस्तों, आज हमने किया है धनुरासन। हर रोज़ प्रैक्टिस करते समय याद रहे, धनुरासन के 2 से 3 बार हम इस आसन की प्रैक्टिस अवश्य करें। तो दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करें, अगर कुछ सुझाव है तो कमेंट करें और स्टूडेंट के लिए, बच्चों के लिए हमने शुरू किए हुए इस Yoga for students इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। धन्यवाद।